Good morning students, welcome back in my YouTube channel. अपनी पिछली वीडियो में हमने इनडेफिनेट आर्टिकल्स मीन्स ए और एन के बारे में पढ़ा। चलिए आज की क्लास में हम डेफिनेट आर्टिकल मीन्स दी के बारे में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास को। मैंने पिछली वीडियो में ये भी बताया कि दी को डेफिनेट आर्टिकल क्यों कहते हैं, क्योंकि इसको इसलिए डेफिनेट आर्टिकल कहा जाता है कि एक ऐसी वस्तु पर्सन की तरफ पॉइंट आउट करता है जिससे हम नॉन होते हैं, जिसके बारे में हम जानते हैं। The use of definite article. Rule number one, when we talk of a particular person और a thing as already mentioned, known और under discussion. For example means जब हम किसी ऐसी, ऐसे पर्सन या वस्तु के बारे में बातचीत करते हैं जिसका पहले ही जिक्र हो चुका होता है, जिसके बारे में हम पहले से ही जानते हैं, उसके लिए हम दी का प्रयोग करते हैं। Example, the book is not available in the market. The book is not available in the market. वह किताब अवेलेबल नहीं है मार्केट में। दी बुक आप यहाँ पे जानते हो, दी बुक, वो बुक अवेलेबल नहीं है मार्केट में। मार्केट में अवेलेबल नहीं है मीन्स आप उस बुक से नॉन हो, आप जानते हो, तभी तो ये कह सकते हो कि ये बुक मार्केट में अवेलेबल नहीं है। Let us study the lesson carefully. इसमें जो लेसन है उससे पहले हमने दी का प्रयोग किया है, क्योंकि जो लेसन हम पढ़ रहे हैं, चलिए उस लेसन का हम केयरफुली ढंग से अध्ययन करते हैं। मीन्स आप उस लेसन से परिचित हो, नॉन हो, इसलिए हमने दी का इसमें यूज किया है। बिफोर प्रॉपर नाउन्स, कुछ ऐसे प्रॉपर नाउन होते हैं उनसे पहले हम दी आर्टिकल का प्रयोग करते हैं। यूनिक ऑब्जेक्ट, जैसे कोई यूनिक ऑब्जेक्ट होते हैं जो अपने आप में अद्भुत होते हैं। When they refer to name of historical building, जब कोई भी ऐतिहासिक इमारत हो, कोई भी ऐतिहासिक हिस्टोरिकल बिल्डिंग मीन्स कोई भी ऐतिहासिक इमारत, माउंटेन रेंज, माउंटेन जो पर्वत श्रृंखलाएं होती हैं, प्लेनेट जो हमारे ग्रह उपग्रह होते हैं, रिवर्स नदियों के नाम से पहले, ओशियंस जो महासागर हैं उनके नाम से पहले, गल्फ जो हमारी खाड़ी है उनके नाम से पहले, ग्रुप्स ऑफ आइलैंड्स जो हमारे टापू हैं उनके नाम से पहले, होली बुक्स जो हमारी धार्मिक पवित्र पुस्तकें हैं उनके नाम से पहले, ऑर्डिनल्स नाउन्स, जो हमारे ऑर्डिनल्स नंबर होते हैं उनके नाम से पहले, ordinals number means first, the first, the second, the third, the fourth, the fifth. Descriptive names of countries, state, newspapers, अखबारों के नाम से पहले, मैगजीन्स, कोई भी पत्रिकाएँ हैं उनके नाम से पहले, डेजर्ट्स, रेगिस्तानों के नाम से पहले, सुपरलेटिव डिग्री, जो भी हमारी सुपरलेटिव डिग्री है उनसे पहले, नेम ऑफ ट्रेन्स, रेलगाड़ियों के नाम से पहले, होटल्स, होटलों के नाम से पहले, शॉप्स, दुकानों के नाम से पहले, ट्रेन्स, ट्रेन्स के नाम से पहले हम हमेशा डेफिनेट आर्टिकल्स का प्रयोग करते हैं, मीन्स दी का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल, पर्शियन गल्फ, ये पर्शिया की खाड़ी है। तो मैंने बताया था जो भी खाड़ी है उसके नाम से पहले आर्टिकल दी का प्रयोग किया जाता है, दी पर्शियन गल्फ। ताजमहल, मैंने आपको बताया था कि जो भी हमारी प्रसिद्ध इमारत होती है, यूनिक बिल्डिंग होती है, उनसे पहले हम दी आर्टिकल का प्रयोग करते हैं, दी ताजमहल। नीदरलैंड्स, जो भी हमारे टापू हैं, the Netherlands, the West Indies, इनके नाम से पहले भी दी आएगा। द इंडियन ओशियंस, मैंने बताया था जितने भी हमारे महासागर हैं उनके नाम से पहले दी आता है, जैसे the Indian Oceans, the Atlantic Oceans, the Pacific Oceans. The best pictures, मैंने आपको बताया था जो भी हमारी सुपरलेटिव डिग्री होती है उनसे पहले भी हम दी का प्रयोग करते हैं, जैसे the best, the hottest, the coolest, the smallest, the biggest, the Sudan, the Gangas. नदियों के नाम से पहले भी मैंने आपको बताया था कि हमेशा दी आर्टिकल आता, the Gangas, the Yamuna, the Kaveri, the Sutlej. The first man, मैंने आपको बताया था जो कार्डिनल्स नंबर होते हैं उनसे पहले भी हमेशा आर्टिकल दी का आता है। कार्डिनल बताया था मैंने, the first, the second, the third, the last, the final, ये आपके क्या होते हैं, कार्डिनल्स नंबर होते हैं। द यूएसए, कुछ देशों के नाम से पहले, the West Indies, the Himalayas, Himalaya मैंने आपको बताया था जो पर्वत श्रृंखलाएं होती हैं, द हिमालयाज, द एल्प्स। रेगिस्तान के नाम से पहले भी मैंने आपको बताया था the Sahara, the Gobi deserts, the Thar desert.
कोई भी धार्मिक पुस्तक थी उसके नाम से पहले भी मैंने आपको दी आर्टिकल बताया है। The Ramayana, the Mahabharata, the Quran, the Bible, the Bay of Bengal, ये खाड़ी है, खाड़ी के नाम से पहले भी आपका दी आर्टिकल प्रयोग किया जाता है। The Ranjit कोई भी आपका एम्परर है, the Mughal emperor, the Ranjit. हमारे कितने भी जो ग्रंथ है, the Vedas, the Rajdhani express, जितनी भी हमारी ट्रेन्स है उनके नाम से पहले भी आर्टिकल आता है, आर्टिकल दी का प्रयोग होता है। जैसे the Rajdhani express, the Shatabdi express, the Taj express. हमारी कोई भी यूनिक हैं उनके नाम से पहले भी the moon, the sun, the stars, the earth. Newspaper के नाम से पहले भी मैंने आपको बताया था दी आर्टिकल्स का प्रयोग किया जाता है। The Times of India, the Bhaskars, the Hindustan Times, the Sun, the Earth, the North Pole. Note इसमें ध्यान रखने बात होती है, the is not use before Aravalli and Everest. जो अरावली है, एवरेस्ट है, उनके नाम से पहले दी का प्रयोग नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है? Because they are not mountain range ranges. ये माउंटेन रेंजेस नहीं होती, इनको पर्वत श्रृंखलाएं नहीं कहते हैं। नेक्स्ट रूल है, when a singular noun express a class of animal और थिंग। जब कोई एक सिंगुलर नाउन जब पूरी जाति के बारे में बताता है, जब कोई भी नाउन पूरी जाति के बारे में बताता है तो हमें यूज करना होता है दी आर्टिकल का हम प्रयोग करते हैं। जैसे the dog is a faithful animal. अब डॉग जो है वो पूरी जाति के बारे में रिप्रेजेंट कर रहा है। The rose is a sweet flowers, जो रो-, रोज होता है वो भी अपनी पूरी जाति के बारे में बताता है। The cow is economically useful, जो काउ है वो बहुत ही लाभदायक होती है गाय, ये भी अपनी पूरी कास्ट को बता रहा है। लेकिन प्लूरल्स के साथ हम यूज नहीं करते हैं। Dogs are faithful, the cows are economically useful, इसमें हमने दी यूज नहीं करना है। The son should be obedient, इसमें हमें दी का प्रयोग नहीं करना है, only son. Before an adjective, एक एडजेक्टिव से पहले, when it represent a class of person, जब ये पूरी जाति के, जब कोई भी एडजेक्टिव अपनी पूरी जाति के बारे में बताता है, जब कोई भी एडजेक्टिव अपनी पूरी जाति के बारे में बताता है तो हमें उससे पहले दी का प्रयोग करना होता। जैसे the rich should help the poor, the rich एक अमीर नहीं पूरे अमीरों को, दी पुअर एक गरीब के नहीं पूरे गरीबों की सहायता करनी चाहिए, the poor the rich.
The old are respected by the young, जो बूढ़े हैं उनका यंग द्वारा रिस्पेक्ट किया जाना चाहिए, आदर किया जाना चाहिए, या आदर किया जाता है। दी ओल्ड, अब यहाँ एक बूढ़ा नहीं पूरे बूढ़े, द यंग एक जवान नौजवान नहीं सभी नौजवानों द्वारा। बिफोर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, उसके बाद अगला जो दी का हम प्रयोग करते हैं बिफोर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, जितने भी हमारे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जैसा कि आप जानते हो जो संगीत से रिलेटेड हमारे जितने भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनके लिए हमें दी का प्रयोग करना होता है। जैसे he can play the flute, flute जैसे बांसुरी, ये भी एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। सेकंड है she is fond of playing the harmonium, अब हारमोनियम भी आपका एक इंस्ट्रूमेंट है म्यूजिकल, इसलिए हमने इससे पहले दी का प्रयोग किया है। As an adverb with a comparative sense, double comparison, जब हम किसी डबल कंपैरिजन की जाती है एडवर्ब की तो उसके लिए हमें दी का प्रयोग करना होता है। The sooner the better, the higher you go the cooler it is, जितना ऊपर जाओगे उतनी ही ठंड होगी। The higher the colder, the sooner the better. Before comparative degree in the case of choice, for example, comparative degree जब आप चॉइस करते हैं उसके लिए, she is the weaker of the two sisters, अब उसकी कंपैरिजन की गई है कि वह कमज़ोर है अपनी दो बहनों में, वो सबसे कमज़ोर है। Which is the more beautiful of the two sisters, अब दो बहनों में से कौन सी बहन सुंदर है, तो यहाँ भी कंपैरिजन की गई है, इसलिए हमें कंपैरेटिव डिग्री से पहले भी हम दी का प्रयोग करते हैं। Before proper noun for the sake of comparison for, जब कोई प्रॉपर नाउन होता है, जब उसकी हम तुलना करते हैं तो उसके साथ हम दी का प्रयोग करते हैं। जैसे Surdas is the Milton of India, जो मिल्टन था जॉन मिल्टन, उसकी तुलना सूरदास के साथ की गई है। सूरदास को भारत का मिल्टन कहा गया है। इस कंपैरिजन में हम दी का प्रयोग करेंगे। अनदर एग्जाम्पल इसका, Kalidas is the Shakespeare of India, Shakespeare Kalidas को भारत का शेक्सपियर कहा गया है। कालिदास की तुलना शेक्सपियर के साथ की गई है, इसलिए शेक्सपियर के साथ दी आया है। नेक्स्ट है before sports cups and trophy, जितने भी स्पोर्ट्स की ट्रॉफीज होती हैं, जो कप्स होते हैं, उनके लिए हमें उनसे पहले भी हम दी का प्रयोग करते हैं। जैसे India won the Singer cup last year, Singer cup एक कप का नाम है, इसलिए इसके साथ दी का प्रयोग करेंगे और पिछले साल इंडिया ने जीता। A number of teams are taking part in the world cup. अब वर्ल्ड कप भी एक कप है, एक ट्रो लाइक ए ट्रॉफी, एक ट्रॉफी की तरह है, इसलिए हमने वर्ल्ड के साथ से पहले दी का प्रयोग किया है।
बिफोर फिजिकल पोजीशन, कोई भी फिजिकल पोजीशन है उनके लिए भी हम दी का प्रयोग करते हैं। जैसे the top of the mountain, the back of the house, the centre of the market, the front of the house. यहाँ पे ये पोजीशन बताते हैं, फिजिकल पोजीशन बताते हैं, इसलिए हमने दी का प्रयोग इनसे पहले किया है। विद द कार्डिनल पॉइंट्स, जो कार्डिनल्स पॉइंट होते हैं उनसे पहले। The sun rises in the east, कोई भी मीन्स हमारी जो डायरेक्शन होती है उनसे पहले हम दी का प्रयोग करते हैं। The sun rises in the east, the Himalayas are to the north of India. यहाँ पे नॉर्थ एक आपकी क्या है, डायरेक्शन है, ईस्ट आपकी क्या है, डायरेक्शन है, इसलिए हमने इनसे पहले दी का प्रयोग किया है। बिफोर यूनिट ऑफ मेजरमेंट, जब आप कोई मेजरमेंट करते हो, जब किसी चीज़ को मापते हो, तोलते हो, उसके लिए आपका इसका प्रयोग किया जा, दी का प्रयोग किया जाता है। For example, cloth is sold by the metres. अब क्लोथ है वो बेचा जाता मीटर, ये मीटर क्या है, एक मेजरमेंट है। Eggs are sold by the dozen, ये डजन, ये सोल्ड बाय द डजन, एक डजन के अकॉर्डिंग उसको किया जाता है, ये भी क्वांटिटी है, इससे पहले भी हमें दी का प्रयोग करना। बिफोर कास्ट एंड कम्युनिटीज़, कोई भी कास्ट है और कोई भी कम्युनिटीज है, समुदाय है, उससे पहले भी हम दी का प्रयोग करते हैं। जैसे the Rajputs are the brave people, ये राजपूत क्या है, एक कम्युनिटी है, एक कास्ट है। The Marathas are hard working, Marathas बड़े मेहनती होते हैं, ये मराठाज भी क्या आपके कम्युनिटीज़ हैं या कास्ट है। The Hindus, the Muslim, the Sikh, the Christians. Next, an before the adjective same and whole. जब सेम आता है, सेम से पहले दी का प्रयोग करते हैं, होल से पहले, होल से भी पहले हम दी का प्रयोग करते हैं। ऑल और बोथ के साथ भी हम दी का प्रयोग करते हैं। जहाँ भी सेम होल है उनके बाद दी आएगा, ऑल और बोथ से पहले दी आएगा। जैसे this is the same book, अब यहाँ सेम आया हुआ है, उससे पहले हमने दी का यूज किया है। The whole class was absent, पूरी क्लास एब्सेंट थी, अब होल से पहले आपका दी कैपिट दी आया हुआ है, आपको यूज दी करना है। ऑल द बॉयज, पूरे बच्चे, बोथ द ब्रदर्स, मैंने बताया था ऑल और बोथ के बाद दी आता है, सेम और होल से पहले दी आएगा, लेकिन ऑल और बोथ के बाद दी आएगा। In certain idiomatic phrases, for example, in the wrong, on the contrary, in the town, the benefit of the doubt, in the air, speak the truth, Out of the question, in the right, इनमें भी हम दी का प्रयोग करते हैं। Next, before a common noun to give it the force of a superlative. जब कोई कॉमन नाउन होता है लेकिन वो बाध्य करता है सुपरलेटिव के लिए, वो ये दिखाता है कि वो सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ है, उसके लिए she is the women, Netaji was the leader, he is the man for his job. Before a common noun to give it a sense of abstract noun. कोई भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है जो सेंस देता है, कॉमन नाउन जब वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन की सेंस देता, मीन्स किसी के अंदर फीलिंग्स होती है, क्वालिटीज होती हैं उसके लिए। द जज in him, sense of justice की, the mother in her, feeling of mother, the beast in him, cruelty of a beast. Before invention, जब कोई भी नई खोज की जाती है, साइंटिफिक जो भी खोज होती है, उससे पहले हम दी का प्रयोग करते हैं। The telephone, the wireless, the television, he was watching television. अब टेलीविज़न एक सेट के रूप में हम यूज़ करते हैं, तब हम इसका ए एन का प्रयोग नहीं करते हैं। अदरवाइज अगर स्पेशल इनका प्रयोग किया जाता है तो हम दी का प्रयोग करते हैं। Before the name of professions usually collectively, for example, कोई भी नेम ऑफ प्रोफेशन है, कोई भी नाम एक पूरे प्रोफेशन के लिए हम उनका प्रयोग करते हैं पूरे कलेक्टिव नाउन के रूप में, जैसे कि द प्रेस, द प्रेस जैसे कि जो मीडिया होती है, जो समाचार पत्र होते हैं, वो पूरे कलेक्टिवली के नाउन के रूप में प्रयोग किया जाता है। द बेंच, पूरी bench. Before a noun qualified by a adjective, जब कोई नाउन एडजेक्टिव के द्वारा क्वालिफाइड किया जाता है वो उसके लिए the former president Abdul Kalam, भूतपूर्व, the immortal Shakespeare, the late Shri S C Bose, Subhash Chandra Bose, ये क्वालिफाई करता है एडजेक्टिव के बारे में बताता। नेक्स्ट है before in the case in apposition, किसी अपोजिशन के केस में भी हम इसका प्रयोग करते हैं, जैसे नेताजी, नेताजी क्या था, the hero of modern India. अब Netaji the hero of modern India. Who can under underestimate Mister Vajpayee, the former prime minister. Before the dates, for example date से पहले the tenth of May, the fifth of September. Before the organs of government, हमारी जो भी गवर्नमेंट के अंग होते हैं उनके नाम से पहले हम दी का प्रयोग करते हैं, जैसे the judiciary, the legislature.
Before the political parties, जो भी हमारी पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, राजनीतिक दल होते हैं, उनके नाम से पहले भी हम दी का प्रयोग करते हैं। The BJP, the Labour Party, the Janata Party. Before the armed force, हमारी जितनी भी आर्मी की फोर्स होती हैं, सेनाएं होती हैं, उनके नाम से पहले हम दी का प्रयोग करते हैं। The army, the police, the air force. Before the dynasties, emperors, wars, revolutionaries, centuries. कोई भी हमारा डायनेस्टीज है, कोई वंश है, एम्परर्स कोई भी साम्राज्य है, वार्स कोई भी युद्ध है, रेवोल्यूशनरीज कोई भी क्रांति है, कोई भी सेंचुरी शताब्दी है, उसके नाम से पहले भी हम दी का प्रयोग करते हैं। जैसे द गुप्त डायनेस्टी, गुप्त साम्राज्य, गुप्त वंश, द ब्रिटिश एम्पायर, ब्रिटिश साम्राज्य, द रेड रिवोल्यूशन, रेड क्रांति, द फ्रेंच रिवोल्यूशन, इनके नाम से पहले हम दी का प्रयोग करते हैं। The Vedic ages, the civil war, the Vedic ages, the six century, century के नाम से पहले, कोई युद्ध के नाम से पहले हम इनका प्रयोग करते हैं। Before the language to signify nationality, ऐसी लैंग्वेज के नाम से पहले जो हमारी राष्ट्रीयता के बारे में बताती है, जैसे the Chinese are hard working, the Japanese are patriot out and out, ये बहुत देशभक्त होते हैं, चाइनीज मेहनती होते हैं, ये पूरी नेशनलिटी के बारे में बताया गया। बिफोर द नेशनलिटी प्लूरल, जब प्लूरल होता जैसे the Greeks, the Indians, the Asians, but we say, लेकिन हमें इंडियन लिखना है तो an Indian, an Asian, a Greek, लेकिन जब इनके पीछे इंडियंस, एशियंस, ग्रीक्स लग जाता तो हमें एक स्थान पे दी का प्रयोग करना है। Before the little and few, little से पहले और फ्यू से पहले आप हमेशा दी का प्रयोग करते हैं। The little, some but all, कुछ, द फ्यू, सम, कुछ, बट ऑल, लेकिन सारा। The students, these are the rules of definite article the. उम्मीद करते हैं आज के जो आर्टिकल्स हैं, जो हमने दी आर्टिकल किए हैं, डेफिनेट आर्टिकल, वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। यदि फिर भी कोई डाउट है आप मुझसे पूछ सकते हो। Have a nice day. Thank you very much.